दोस्तों, intradayTechMumbai में आपका कोटि कोटि आभार और बहुत बहुत स्वागत है। सभी हमारे सब्सक्राइबर, व्यूअर और जो भी हमारे ऑडियंस हैं, क्लाइंट हैं, उनको हम हृदय से सैल्यूट करते हैं, क्योंकि वो हैं तो हम हैं। उसके बाद देश के बारे में भी हम ज़रूर सोचते हैं, आप भी एक मिनट ज़रूर सोचिए। चलिए sharemarket की बात करते हैं और sharemarket से जुड़े हुए हैं, इसीलिए sharemarket के ही हम चर्चा करेंगे। और आज एक ऐसा ये वीडियो है जो हमारे देश के हित में है, हमारे आम आदमी के हित में है और ये भारत सरकार के भी हित में है, जो सभी को सोचना चाहिए। इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो आप ज़रूर अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर लिखें कि आपको वीडियो ये कैसा वीडियो ये कैसा लगा। हम आज बात करेंगे पांच शेयर के बारे में जो sharemarket से जुड़े हुए हैं और आम आदमी पर क्या इसका असर पड़ रहा है और देश के क्या ये हित में है। ये ओला दे दिया गोला, ओला के एक भी क्लाइंट जो ओला ड्राइवर हैं वो अगर खुश हैं तो हमें इसमें कमेंट ज़रूर कीजिए। और हम ये बताने के लिए इस वीडियो बनाए हैं कि ओला के पास क्या है, वो हमारे देश में क्या इन्वेस्टमेंट किया है, हमें ये ज़रूर हम सरकार से पूछना चाहेंगे, आम आदमी से भी पूछना चाहेंगे कि ओला का क्या इन्वेस्टमेंट है। उबेर कर दिया सबेर, ये दो कंपनियों का क्या इन्वेस्टमेंट है, आप एक बार इस बात पे ज़रूर सोचिए। क्या ये लाए हैं यहाँ हिंदुस्तान में कि ये पैसा हमें और हमारे देश को आगे बढ़ाएंगे और हमारे देश के विकास में क्या ये सहायक हैं कि ये बाधक हैं। क्योंकि गाड़ी आपकी, पैसा आपका, कस्टमर आप और ड्राइवर आप और कमीशन किधर जाता है। सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए। हमारे देश का पैसा बाहर जाता है, हमारा ही पैसा जाता है। सिर्फ टेक्नोलॉजी की ये टेक्नोलॉजी हमारे हिंदुस्तान में ज़रूरी, हर आदमी को ये बात सोचना चाहिए। चलिए हम बात करते हैं, ये तो घूमने फिरने और ट्रैवलिंग की बात हो गई, खाने पीने के भी हम बात कर लें थोड़ा सा कि ये आप देख लीजिए, बर्गर किंग हो गया रिंग और ZOMATO बन गया टोमेटो। अब आने वाला है KFC का IPO। इसलिए ये वीडियो बहुत ही ज़रूरी है हमारे सभी लोगों के लिए जो sharemarket से जुड़े हुए हैं। हमारे कहने का मतलब कि इन चीज़ों से ओला उबेर के स्टॉक में sharemarket में पैसा लगाने से बर्गर किंग और ZOMATO और KFC में पैसा लगाने से हमारे देश का क्या विकास हो जाएगा, हमें कमेंट में ज़रूर दीजिए। और हम आज ज़रूर एक बात करेंगे, सरकार से भी कहना चाहें कि ऐसे जो कंपनियों का इंडस्ट्रियलिस्ट हों, ऐसे लोगों को बढ़ावा देना ज़रूरी है। हम बता देते हैं कि बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट दोनों में ज़मीन और आसमान का अंतर होता है। What is definition of industrialist and what is definition of businessman, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। इंडस्ट्रियलिस्ट देश के बारे में, लोगों के बारे में, उद्योगपति जो होता है वो सोचता है कि हमारा देश विकास हो और हमारे जाने के बाद और भी इंडस्ट्रियलिस्ट नए हमारे स्टार्टअप बने, लेकिन बिजनेसमैन कभी नहीं सोचता है, सिर्फ अपने परिवार के बारे में सोचता है, वो है बिजनेसमैन। और बिजनेस के लिए आपको ये पूछता ही नहीं चलता है, लेकिन उद्योगपति जो होते हैं वो सभी के बारे में सोचते हैं। तो हम मेरे वीडियो बनाने का मतलब यही है कि आप उस क्षेत्र में पैसा लगाइए, उस शेयर में पैसा लगाइए, उस स्टॉक में लगाइए, आपका भी विकास हो, लोगों का भी विकास हो और हमारे देश का भी इसमें विकास हो। ऐसे शेयर को आप बढ़ावा दीजिए, ऐसे शेयर में इन्वेस्टमेंट कीजिए, न कि सिर्फ शहरों में रहने वाले। और दूसरी बात कि शहर में पार्सल, बर्गर, पिज्ज़ा और चाउमीन और इडली बड़ा कौन मंगाता है? कभी भी एक आदमी का नाम बता दीजिए जो करोड़पति और अरबपति, जो करोड़ों रुपया के बंगले में रहते हैं, करोड़ों रुपया के गाड़ी में घूमते हैं, क्या वो ZOMATO का खाना खाते हैं? एक भी इंडस्ट्रियलिस्ट, एक भी सॉरी एक भी बिजनेसमैन बड़े करोड़पति हैं, एक भी बिजनेसमैन का नाम बता दीजिए, क्या वो बर्गर किंग का पिज्ज़ा और बर्गर खाते हैं क्या? वो ओला के गाड़ियों में जाते हैं क्या? वो उबेर के गाड़ियों में जाते हैं क्या? वो जानते हैं ये हमारे लिए नहीं, गरीबों का पैसा, ड्राइवर का खून पसीना जाता है और उसके बाद भी बहुत से गाड़ियों का हाल क्या है आप देख लीजिए। हम रिक्वेस्ट करते हैं भारत के सभी देश हित में जो बात करते हैं उन सभी नागरिकों से, उन सभी नेताओं से कि ऐसे कार्य और ऐसे बिजनेस का बढ़ावा न दिया जाना चाहिए, क्योंकि ये हमारी सोच है, हमारा ये स्टेटमेंट है और हमारी ये बातें हैं जो अगर अच्छा लगता है तो ये आप ज़रूर लोगों को शेयर कीजिए। sharemarket में जुड़े हुए ये जो अभी आ रहे हैं IPO, और IPO का खेल हम बता रहे हैं आपको कि IPO का खेल क्या है। IPO का खेल बड़े-बड़े लोग आपको पैसा डुबो देंगे, क्योंकि ये वही भाषा जानते हैं, ये बिजनेसमैन है और बिजनेस की भाषा जानते हैं। बिजनेस मतलब ये सिर्फ बिजी रहना चाहते हैं, आपका क्या है क्या नहीं उससे नहीं मतलब है। तो हम sharemarket में ऐसी जगह पैसा लगाएंगे जिससे हमारा भी विकास हो, हमारे आसपास के जो लोग हैं उनका भी विकास हो, हमारे देश का विकास हो और देश में जो सहायक है ऐसे कंपनियों में, ऐसे इंडस-, इंडस्ट्रीज में हम पैसा लगाएंगे ताकि फ्यूचर में हमारा देश तरक्की करे, न कि बिना लगाए। कहावत है कि जो ऊपरी मलाई जो है वो खाता है कौन और जमाता कौन है। एक लोगों ने बहुत सही कहा है, किसी ने कहा है, ये हमारी बातें नहीं है, लेकिन हम इस बात को सुने हैं और इस बात का मैं समर्थन करता हूँ। हंड्रेड परसेंट उन्होंने सत्य बोला है कि सेवेंटी फाइव परसेंट लोग नहीं, नाइन्टी परसेंट लोग ये गर्दन जो है ना, गर्दन से नीचे हाथ पैर खून पसीने और मेहनत करके कमाते हैं, गधे की तरह खटते हैं, लेकिन ये गर्दन से ऊपर जो ये दिमाग आ, दिमाग से जो दस परसेंट लोग काम करते हैं वही करोड़पति अरबपति हैं। और वो दस परसेंट लोग न तो ZOMATO का खाना खाते हैं और न ही बर्गर किंग का खाना खाते हैं और न KFC का खाते हैं और न उले उबेर और ओला में चलते हैं। मैं बता देता हूँ, ये गर्दन से नीचे नाइन्टी परसेंट जो ये गर्दन से नीचे वाले लोग हैं काम करने वाले, वो Ola, Uber, Zomato, Burger King और KFC का यूज करते हैं। और दस परसेंट जो ये दिमाग से काम करने वाले हैं वो कभी भी नहीं खाना खाते हैं। वो घर में रोटी सब्जी दाल और शुद्ध स्वच्छ पता नहीं घर में कैसे नहीं खाते हैं लोग। हमारा एक ये भी रिक्वेस्ट है, कि ये भूल न जाइए हमारी संस्कृति, हमारी भारतीयता, नहीं तो आने वाला पीढ़ी बहुत ही कष्ट में होगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और Intraday Tech Mumbai पे पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए। sharemarket से जुड़े हर बात, हर इन्वेस्टमेंट कहाँ करें, कैसे करें, कब करें, कब बेचें, कब खरीदें, ये आपको सब कुछ मिलेगा। इसके लिए जय हिंद।